27 जुलाई 2019 को फेस्बुक के ओपर एक पोस्ट डाली गई थी 20 सितंबर के इवेंट के लिए सभी को बुलाने के लिए वेसिकली कि एरिया 51 पे हम सभी को रेड करनी है यह स्ट्रोम एरिया 51 के नाम से डाली गई थी इसमें लिखा गया था देख देख आंट स्टॉप आल आफ उस वो हम सब को रोक नहीं पाएंगे जहां पर 20 लाख लोगों ने कहा था कि हम सभी वहां पर रेड करने के लिए जरूर पहुचेंगे अगर गोली बारी भी होगी तो हम सभी को वह मार नहीं पाएंगे क्योंकि हम नरेटू रन करकर भाग जाएंगे जो कि हाथ पीछे करकर भाग ना होता है वो करके हम गोलियों से भी बच जाएंगे क्योंकि इससे हमारी रफ्तार काफी ज़्यादा तेज हो जाएगी लेकिन 20 सितमबर तो निकल गई और वहां पर क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ मेरा नाव है भारष शर्मा आप देखरों देखरों इसको आशा करता हूँ आज के दिन आपको बहुत अच्छा बीत रहोगा तो दोस्तो करीबन 27 जुलाई से लेकर 20 सितमबर का यह जो वक्त था करीबन 2 महीनों का हर टाइप का न्यूस चैनल हर टाइप के लोग सभी बच्चे बुड़े इंतजार कर रहे थे कि यह एरिया 51 के ओपर रेड होने वाली है दो सो लोग पहुँचे एरिया 51 के करीब तक जहां पर दो को तो अरेस्ट भी कर लिया क्योंकि एक ड्रंक था और दूसरे वाला हरकते कुछ इस तरीके की कर रहा था कि उन्होंने का कि आज आज तुझे एरिया 51 दिखाते हैं अच्छी तरीके से तो बेसिकली यहां पर हुआ यह कि जैसे कि कोई फाइट होती है न चार लोंडे कहते हैं कि आरा तुझे तामत कर हम तेरे साथ है चल तू उधर चल देखी जाएगी तो वहां पर सिर्फ दो लड़के पिट रहे होते हैं एक वो जिसकी लड़ाई होती है दूसरा वो जो कि मैं आपको बता दूँ यह एक मजा की था जो कि मैट रॉबर्ट्स ने किया था फेस्बुक के उपर यह इवेंट पोस्ट डाली थी जिसके बाद में उनकी वो पोस्ट डिलीट कर दी गई थी फेस्बुक द्वारा और उन्होंने भी लोगों से बैक करी थी कि वहां पर मज जाना यह तो मैं सिर्फ मजाक कर रहा हूं यह मेरा एक छोटा सा जोक था उसको तुम इतना सीरियस मतलो वहां पर मज जाना लेकिन 200 लोग गए थे जो की सीरियस नहीं लेके गए थे इस बात को वो भी हसी मजाक में गए थे लेकिन फिर भी हसी मजाक के चकर में दो यूएस एरफोर्स ने भी एक ट्विट किया था ट्विटर के ओपर कि तुम एरिया 51 को रेड करो हमारा स्टेल्थ बॉंबर तुम पर रेड करेगा जिसके बाद में कई लोगों ने इस बात का बुरा मान लिया जिसकी वएसे वह आप तो आप जानते हो जरा-जरा सी बात पर लॉसूट फाइल हो जाता है मुझे तो धंकी दे दी मुझे ये कह दिया जिसके बाद में यूएस एरफोर्स ने भी इस ट्विट के लिए माफी मागी थी हमने ये सिर्फ मजाक के तौर पर किया था जिस तरीके से ये पोस्ट डाली गई थी मजाक के तौर पर यहां पहु जा एलियन को तो ये छुडाई लेंगे गए है ना तो छुडाई लेंगे लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ ये सभी ड्रेस ब्रेस पहन के गए थे और इंजॉय करने के लिए गए थे किसी फैंसी ड्रेस पार्टी की तरह है सुबस दोस्तों 20 सितंबर को यही सब चीज़े होती है और इसी के साथ सथ वहां पर नरूटो रण की बात जो की जा रही थी वो शायद सिर्फ एक बंदे नहीं सुनी थी जो कि इस न्यूज रिपोर्टर के पीछे से इस तरीके से निकल गया जैसे कि कोई गोली निकल जाती तो फिला के लिए इस वीडियो में इतना इता wij बाबरे याम आठी है ज्यू करता को करो तो करें करो ऐसे तुम करो आई ज आमने कर से क्जिए तो करें करेंगे तुम करो ना भी कर्कर कर्कर करना नहीं नहीं है